मन्डी सुलक को लेकर राजस्तान में व्यापारों के हालात बत्तर होते जा रहे हैं मन्डी में जो काम कर्रे व्यापारी हैं वह काफी परिसान है प्रशान हैं जिस्तरव से गुजरात में 30 पेसा मंडी सुलक हैं मद्य प्रदेश में 50 पेसा मंडी सुलक हैं तो राजस्थान में 2 रुपिय और 60 पेसा मंडी सुलक क्यों लिया जा रहा है मुख्य मंत्री जी सुने व्यापारियों की और उस पे नितिगत निर्ने ले ताकि व्यापारी आसानी से दास्तान के क्रसी मंडी व्यापारियों में भारी रोज हैं और वे इन दिनों खासे परेसान भी हैं केंद सरकार के क्रसी बिलों में किसानों को अपनी मर्जी के हिसाब से अपना अनाज बेचने की छूट देने के बाद क्रसी मंडी व्यापारियों में भारी रोज हो गया हैं व्यापरियों का कहिना है कि एक तो कोरोना मामारी के चलते उनका व्यापार प्रभावीत तो हुआ ही है लेकिन उनके व्यापार को सबसे ज़्यादा प्रभावीत मंडी सुल्क कर रहा है पड़ोसी राज्यों में गुजरात में जहां 30 पेसे और मद्यप्रदेश में जहां 50 पेसे मंडी सुल्क लिया जा रहा है वही राजस्तान में 2.60 पेसे होने की वज़े से किसान अब मंडी से मुख मोड रहे हैं और यसा ही चलता रहा तो राजस्तान की मंडियों में व्यापार ठप हो जाएगा क्या कहना है व्यापरियों का आपका जै इन साथियों मेरा मानन सुल्क और किसान विकास सुल्क बहुत ज्यादा है समकस्क मंडियों राज्यों को देखते हुए मानि मुख मंडियों से निवेतन है कि आप उचित कारवई करके इसमें 50 पेसा यह उचित जो भी उचित लगे वह सुल्क लगावे मंडियों को वहतास्तिती जिंदा रखने क है और भी इता इस्तिती में एंपी सरकार ने इसको 50 पिसा किया है हमारा मानने निया मुख मंडियों से निवेतन है यह था उचित बहुत जल्दी इसमें बहुत प्रदान करें जिसे हमारा राज जी पिश्रा उचित बहुत ही घरिव राज जी है उच्छा आगे बढ़ सके ऑफ़ जी बताया किया के नहीं आपका मंडे शुल्क के सरमन में पदान मत्री जी ने जो अद्य देह निकाला राएग धू बाँट करके और दो बाहर मंडिके अंदर वापार हो रहा हूं मंडिके बाहर बिना शुर्क कर वारा है तो राज्य सरगार को बीच्छिय की मंडि पॉइंट फाइफ जिरो गुज्राद राज्य में पॉइंट फाइफ जिरो है तो यह पर चलता रहेगा नहीं तो व्यापर रुपली दिक्कत हो जाएगा व्यापर व्यापर विक्ति वॉड़ने पड़ेगी कि तो यहीं है राज्य सरकार से बहुत है और में कहते हैं कि वह पर यह शुक्त करें सब्सक्राइब चलता रहे और मंडी चलती रही हिए गृष जी बता है । एक एनजी सरकार के नहीं कानूर आने के बाद अब इंपर करण राजी सरकार को भी बंडी टैक्स नहीं आ रहा है, डिएमनू पहुत ही कम हो भी है, और गयाफरी जो बिल्कूल बेणुजगार हो गया, पूरे हिंधुस्तान में 6,000 मंडिय हैं, उसमें स इसलिए आप क्या चाहते हैं किस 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 राज्य में कितना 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 टेक्स लगाता है कि इसको रास्तान में भी मंदिय शुल्ट जो मंदिय चलाने के लिए है और मंदी के अंदर जो अन्य सामान भिकरा है उसके उपर भी यूज़ टेक्स लगाता है प्रदा मंत्री का जो गरेलू राज्य है गुजरात उसमें क्या इस्तिति और यहां पर क्या इस्तिति गुजरात में 0.20 पेसा है तो अब भी वर्पमान ने अपने अपने एसटेड में पचास फेसा कर दिया है तो नहीं नाड़ू करनाड़ा कुछ पचास पेसा कर दिया है अपने यहां का व्यपार यह तो नीमत जा रहा है गुजराच जारा रास्ता का सब व्यपार टॉतल वहां चलेगा है जिससे सब्सक्राइब कर दो को लेकर देश बर में बवाल को मची रहा है लेकिन मंडियों में व्यापाडियों का क्या हाल है और उनकी सरकार से चाहे राज्य सरकार हो या केंड़ सरकार हो उनकी क्या दर्कार है हम जानेंगे जो राजस्तान के विएफार संग के वाइस स्प्रेसिडेंट भी और खादियु प्रदार्त संग के सलाकार भी है रवेल जी चोधरी इसे जानेंगे जी बताएं आपका किस तरगे हळाव और क्या के लाएन चाहते किस तरगे हो कर से मांग है आपकी देखो एसा है कि महंडियों की हालत कि पहले भी ज़्यादा अच्छी नहीं है क्योंकि मंदी सुनक जो है वह बहुत ज्यादा है और टेक्सेशन बहुत ज्यादा है इसके लिए क्योंकि इस कैन सरकार के नहे कानून से वह परिस्तियां बदल गई है और वेपारी बाहर वेपार जो करेगा उस पर कोई टेक्स नहीं लगएगा तो दिरे दिरे बड़े वेपारी बनब जाएंगे और बड़े और मॉल पलंच जाएंगे मन्यों में माल आना कम हो जाया क्योंकि डायेट खरिक वहीं से हो जाएग कि इस काण से और आट थग यह क episriぎ क्या चार्ण से और हैंनके से और मॉन्टेक्स भूंद जो है और jokes नहीं रही तो जो है वो मंडिय दिन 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 दे बरबाद हो जाए कि परंतु मेरा यह सुझाव है कि यदि आज ही जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी मंडियों में टेक्स से दिकम कर देया जाए सबी अभी खादकदार वायवार संग की मिटिंग हुई थी उसमें भी यही थे हुआ कि पचास पैसे मंटेस कर देया जाए और सबी चीजों भी लगा दे जाए और आरज जो है वो भी एक पैसंट याठेट ब्रहन कर दे जाए यह सुझाव मुझे भी उचित लगता है और य यह सब्सक्राइस देखर है तो मंडी वेयबारी भी रह जैएंगे किसान भी अपना माल स्रक्सित आतों में पूंचा रहे गा और किसानों का हिप देखें तो भी यह हित भोगा कि मंडी सुलब को और अरत्त कम करकंशन इसभी किसान को राख सकता था इसमें नहीं बात नहीं हुई वहुत ये तो पहले है किसान को बेह सकता लुए तो जो है वह उस जो भी फटीन बड़ता जिसके दिसौता है वही पर आता है माल मेल दें के उने मंदियों विश्वास विष्वास, बीस intox Make are तो यह जो है मंडिय जो है वो अपना विकास नहीं कर पाई जी बताएं तो इसमें क्या है कि राज सरकार को एक तो MSP सबी आइटम्स की तेकर देनी चाहिए मिन्यम सबोर्ड प्राइस तो क्या होगा कि उससे उससे कम खरिदनी होगा तो किसानों पर लाव मिलेगा और जो माल हलका होगा जो भी माल जो है वहां जो टांटे लगे होएं वहां पर नहीं तुलेगा तो वह माल जो है मंडियों में आएगा और मंडियों को खर्चा भी कम कर दिये जाए कि वह जो है जल्दी से जल्दी इस सिस्टम को जो है दुष्ट करके जो भी ट्रैक्स है वह सब ट्रैक्स अटक है यह वल आठाना मंडि सुरुक और जो रहे एक से डेंट उपे जो है आरत कर दे तो यह मंडियों चलती रहेगी इसान कोई फाइदा होगा और पेपार भी च करना तो अच्छी है तो वास्ता में क्या है कि वेपारी जो माल लेके जाता है वो अपने विश्वास की जगे लेके जाता है और वो मंडिय ही है जहां ले सकता है यह नय वेपारी आएगा नय कॉंटेट करेगा और नई चीजें लगाएगा अच्छा उन तो कोई अच्छी बनी होगी उसी में उसका समाधन हो पाएगा तो वो विचारा जो है वो वो एक या दो बीगरी जमीन लेके जो है अपना फाइदा नहीं कर रहा करा सकेगा इसलिए मेरा तो अच्छा दूसरा क्या है कि केंदी कानून में जो आपने क्या नाम आश्यक बस्तों अधियम का दिल्पयोग होता था और बड़े विपार तो बच जाते थे चोड़े भी बड़े फर्ते थे इसलिए बहुत अच्छा जो है यह स्टेफ जो है गोर्विल्ट रहा है इसमें तो हम लोगी सहमत है कि आप से पुस्तों अधियम को अधिया जाए जाए जार ने ला जो है वो सभी सिचों की तेह कर दी जाए जिसे केल सब्सक्रागार में की है और मन सुर्फ को और आड़त कम कर दी जाए तो बेवा भी चलता रहेगा और मंडिय मीच लेगी और सभी लोग कुसाल रहेगी मुख्यमंत्र को एक जादुगर के रूप में मना जाता है कई सेक् करेंगे और जल्दी ही इसके निर्णे होगा है